हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग ठीक होंगे। तो दोस्तों, जिनका भी एग्जाम फाइव सिक्स सेवन को है ना, तो ये पच्चीस सवाल को रट लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और यहाँ से सवाल एक एक नंबर का सभी शिफ्ट में आ रहे हैं, ठीक है। तो देखिए, आज करेंगे पुस्तक से संबंधित सवाल, क्योंकि ये जो सवाल है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप लोग को मालूम होगा कि हर शिफ्ट में एक नंबर का आ रहा है, ठीक है। तो देखिए, जितने भी सवाल है अच्छे से कर लीजिएगा। और एक और चीज़ कि इंस्टाग्राम और टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, तो आप लोग जाके वहाँ पे Pdf प्राप्त कर सकते हैं। जैसे ही आपका फर्स्ट पाली का ख़त्म हो जाए हो जाएगा फ़र्स्ट शिफ्ट का, उसका आपको Telegram ग्रुप में शेयर कर दिया जाएगा। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, पहला प्रश्न है कि डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शन ए में है महात्मा गांधी, बी में सर्वपल्ली राधाकृष्ण, सी में जवाहरलाल नेहरू और डी में राजेंद्र प्रसाद। तो फर्स्ट का हो जाएगा option C right answer, Jawaharlal Nehru जो थे डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए टू में, हार्ट ऑफ इंडिया पुस्तक किसने लिखी? ऑप्शन ए में खुशवंत सिंह, बी में मार्क तुल्ली, सी में आर के नारायण और डी में अनीता देसाई। तो टू का हो जाएगा option B right answer, Mark Tully ने हार्ट ऑफ इंडिया पुस्तक लिखी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए थर्ड में, श्रीमद् भागवत की रचना किसने की? तुलसीदास, कालिदास, वेद व्यास और डी में वाल्मीकि। तो थर्ड का हो जाएगा option C right answer, Ved Vyas ने की, ठीक है, श्रीमद् भागवत की रचना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फोर में, आईने अकबरी के लेखक है। ऑप्शन ए में अकबर, बी में अबुल फजल, सी में अमीर खुसरो और डी में शेरशाह सूरी। तो फोर का हो जाएगा option B right answer, Abul Fazl ने आईने अकबरी के लेखक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फाइव में, वेल्थ ऑफ नेशन के लेखक कौन है? Adam Smith, David Ricardo, J M Keynes और डी में गुन्नार मिर्डल। तो फाइव का हो जाएगा option A right answer, Adam Smith जो है वेल्थ ऑफ नेशन के लेखक है। ये सवाल एम आर के एग्जाम में रिपीटेड है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सिक्स में, एरिया ऑफ डार्कनेस के लेखक है। ये भी सवाल इंपॉर्टेंट है। सिक्स का हो जाएगा option B right answer, B S Naipaul. उसके बाद देख लीजिए सेवन नंबर प्रश्न में, the God of small things किसका लिखा उपन्यास है? शोभा डे, कमला दास, अरुंधति राय और डी में है इंदिरा गोस्वामी। तो सेवन का हो जाएगा option C right answer, Arundhati Roy का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए एट में, ए ट्रेन टू पाकिस्तान पुस्तक के लेखक कौन है? अरुंधति राय, शोभा डे, मुल्क राज आनंद और डी में खुशवंत सिंह। एट का हो जाएगा option D right answer, Khushwant Singh, ठीक है, खुशवंत सिंह हो जाएगा right answer. A train to Pakistan के लेखक है खुशवंत सिंह। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए नाइन में, turning point a journey through challenge पुस्तक के लेखक कौन है? हामिद अंसारी, ठीक है, हामिद अंसारी, एपीजे अब्दुल कलाम, जसवंत सिंह, अशोक गहलोत। तो नाइन का हो जाएगा option B right answer, nine का हो जाएगा option B right answer, APJ Abdul Kalam, ठीक है। चलिए उसके बाद देख लीजिए टेन नंबर प्रश्न में अनटोल्ड स्टोरी, ठीक है, अनटोल्ड स्टोरी के लेखक कौन है? तो जितने भी भैया लेखक हैं ना, इसको एकदम रट लीजिएगा किसी भी हाल में, क्योंकि एक नंबर का ये फिक्स रहता है। मुस्के राज आनंद, बी एम कौल, सी में आर के नारायण और डी में एस निहाल सिंह। टेन का हो जाएगा option B right answer, B M Kaul, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए इलेवन में गांधी एंड स्टालिन पुस्तक किसने, किसकी कृति है? Louis Fischer, Gunnar Myrdal, C में विनोबा भावे और डी में एम इन राय। तो इलेवन का हो जाएगा option A right answer, Louis Fischer का, ठीक है। यह किसकी कृति है भैया? लुई फिशर की कृति है गांधी एंड स्टालिन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ट्वेल्व में पॉलिटिक्स इन इंडिया पुस्तक के लेखक के रचयिता कौन है? विद्युत चक्रवर्ती, रजनी कोठारी, सी में रोमिला थापर और डी में ए के दुबे। ट्वेल्व का हो जाएगा option B right answer, Rajni Kothari, ठीक है। पॉलिटिक्स इन इंडिया पुस्तक के लेखक के रचयिता रजनी कोठारी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए थर्टीन में ए सोल्जर्स जनरल पुस्तक के लेखक कौन है? ये भी सवाल इंपॉर्टेंट है। एडमिरल निर्मल कुमार वर्मा, बी में air chief marshal A K Brown, C में जनरल बी के सिंह और डी में जनरल जे जे सिंह। थर्टीन का हो जाएगा option D right answer, general J J Singh, ठीक है। ए सोल्जर्स जनरल पुस्तक के लेखक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फोर्टीन में हिंदू वे ऑफ लाइफ, ठीक है, हिंदू वे ऑफ लाइफ नामक पुस्तक किसने लिखी? ठीक है, फिर से पढ़ लीजिए, हिंदू व्यू ऑफ लाइफ नामक जो पुस्तक है किसने लिखी? स्वामी विवेकानंद, स्वामी दयानंद सरस्वती, बी आर अंबेडकर और डी में डॉक्टर एस राधाकृष्ण। फोर्टीन का हो जाएगा option D right answer, doctor S Radhakrishna. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फिफ्टीन में इंडिया विंस फ्रीडम पुस्तक आत्मकथा है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की, जवाहरलाल नेहरू की, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की या फिर हुमायूं हुमायूं कबीर की। फिफ्टीन का हो जाएगा option C right answer, Maulana Abul Kalam Azad की है, ठीक है, इंडिया विंस फ्रीडम। चलिए उसके बाद एक देख लीजिए सिक्सटीन नंबर प्रश्न में पुस्तक इग्नाइटेड माइंड्स का लेखक कौन है? मौलाना अबुल कलाम, एपीजे अब्दुल कलाम, जे एल नेहरू और डी में एस राधाकृष्ण। सिक्सटीन का हो जाएगा ऑप्शन बी राइट आंसर, ठीक है, सिक्सटीन का हो जाएगा option B right answer, APJ Abdul Kalam पुस्तक इग्नाइटेड माइंड का लेखक है। चलिए उसके बाद देख लीजिए सेवेंटी नंबर प्रश्न में गुलामगिरी का लेखक कौन था? B R Ambedkar, Jyotiba Phule, Mahatma Gandhi, Periyar. तो सेवनटीन का हो जाएगा ऑप्शन बी राइट आंसर, ठीक है, ज्योतिबा जो फूले है गुलामगिरी का लेखक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए एटीन में इंडिया ऑफ माई ड्रीम्स के लेखक कौन है? गोपाल कृष्ण गोखले, जवाहरलाल नेहरू, जे बी कृपलानी और डी में एम के गांधी। इसका हो जाएगा राइट आंसर एटीन का ऑप्शन डी, ठीक है, एम के गांधी। नाइनटीन का नहीं, एटीन का हो जाएगा option D, M K Gandhi. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 19 में एशिया ड्रामा के लेखक कौन है? Gunnar Myrdal, Bertil Sel, Samuelson और डी में अम अमर्त्य सेन। 19 का हो जाएगा option A right answer, Gunnar Myrdal जो थे एशिया ड्रामा के लेखक है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 20 में अंग्रेजी पुस्तक ब्रोकन विंग किसकी कृति है? तो यहाँ पे भी दो सवाल है, आपका एग्जाम में आ सकता है ऐसे कि ब्रोकन विंग जो है किसकी पुस्तक है, मतलब ये तो आएगा ही, तो इसका हो जाएगा ट्वेंटी का ऑप्शन सी सरोजिनी नायडू का, ठीक है, नायडू का। और यहाँ पे इस टाइप से भी पूछा जा सकता है कि ब्रोकन जो विंग्स है अंग्रेजी पुस्तक है, हिंदी पुस्तक है, या मतलब इस टाइप से पूछा जा सकता है, ठीक है। ट्वेंटी का हो जाएगा ऑप्शन सी सरोजनी नायडू की, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी वन में a brief history of time के लेखक कौन है? Albert Einstein, Isaac Newton, Charles Darwin और डी में स्टीफन हॉकिंग। ट्वेंटी वन का हो जाएगा option D right answer Stephen Hawking की ये लेखक है, ठीक है। स्टीफन हॉकिंग के लेखक कौन है भैया? ये मतलब बुक के लेखक, a brief history of times के लेखक है स्टीफन हॉकिंग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी टू में गुड अर्थ पुस्तक के लेखक है J B Shaw, Pearl S Buck, C में रुडयार्ड किपलिंग और डी में चार्ल्स डिकिंस। तो ट्वेंटी टू का हो जाएगा option B right answer Pearl S Buck, ठीक है, गुड अर्थ पुस्तक के लेखक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी थ्री में truth love and little malice पुस्तक के लेखक कौन है? B S Naipaul, Peter Carey Miller, Khushwant Singh. Twenty three का हो जाएगा ऑप्शन डी राइट आंसर, ठीक है, ट्वेंटी थ्री का ऑप्शन डी हो जाएगा right answer Khushwant Singh, truth love and little malice पुस्तक के लेखक है। चलिए देखिए आप थोड़ा सा स्लो में पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं, ये मत सोचिएगा कि सर मतलब कि पढ़ने नहीं आ रहा है या फिर कुछ आपको मतलब सोच रहे हैं कि सर तो एक इतना स्लोली से पढ़ रहे हैं, ठीक है। देखिए ऐसा ऐसा जो वर्ड है ना कि थोड़ा सा स्लोली पढ़ने में ही अच्छा लगता है। अब इसको मान लीजिए कि हम पढ़े फास्ट में तो थोड़ा सा अब जो कोमा रहता है ना, कोमा के आपने हिंदी पढ़ने का भी एक तरीका होता है। मान लीजिए कि इसको हम पढ़िया एज you like it's किसकी रचना है, तो ऐसा मज़ा नहीं आएगा। इसको पढ़िए कोमा के थोड़ा सा जो इसको पहले पढ़ लीजिए, उसके बाद के लेखक पढ़े, ठीक है। तो देखिए मिडनाइट्स चिल्ड्रन के लेखक है ई एम फोस्टर, बी में सलमान रुश्दी और डी में गुन्नार मिर्डल और डी में सी जी मार्कवेज। ट्वेंटी फोर का हो जाएगा option B right answer, Salman Rushdie जो है मिडनाइट चिल्ड्रन के लेखक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी फाइव में एज यू लाइक इट किसकी रचना है, ठीक है, एज यू लाइक इट किसकी रचना है? पर्ल एक्स बक, ठीक है, पर्ल एस बक, बी में शेक्सपियर, सी में शैले और डी में किट्स। ट्वेंटी फाइव का हो जाएगा option B right answer, Shakespeare की ये रचना है एज यू लाइक इट, ठीक है। तो बस ये रहा आज का ट्वेंटी फाइव सवाल। क्या मैं रिपीट कर दूं? अगर रिपीट जो लोग अगर देख रहे होंगे तो आप कर दीजिए मैं एग्री, अगर जो लोग नहीं एग्री हैं तो लिखिएगा I am not agree, ठीक है, मैं एग्री नहीं हूँ, ठीक है। तो चलिए हम रिवाइज करवा देते हैं एक बार फिर से। चलिए देखिए पहला प्रश्न देखिए, डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है भैया? फर्स्ट का हो जाएगा ऑप्शन सी जवाहरलाल नेहरू जी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए टू में, हार्ट ऑफ इंडिया पुस्तक किसने लिखी? टू का हो जाएगा ऑप्शन बी मार्क तुल्ली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए थ्री में, श्रीमद् भागवत की रचना किसने की? थर्ड का हो जाएगा ऑप्शन सी वेद व्यास ने की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फोर में, आईने अकबरी के लेखक, फोर का हो जाएगा ऑप्शन बी अबुल फजल, ठीक है, फोर का ऑप्शन बी हो जाएगा अबुल फजल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फाइव में, वेल्थ ऑफ नेशन के लेखक कौन है? फाइव का हो जाएगा ऑप्शन ए एडम स्मिथ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सिक्स में, एरिया ऑफ डार्कनेस के लेखक है, सिक्स का हो जाएगा option B V S Naipaul. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सेवन में, द गॉड ऑफ स्मॉल, ठीक है, थिंग्स किसका लिखा उपन्यास है? सेवन का हो जाएगा ऑप्शन सी अरुंधति राय की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए एट में, ए ट्रेन टू पाकिस्तान पुस्तक के लेखक कौन है भैया? एट का हो जाएगा ऑप्शन डी खुशवंत सिंह। उसके बाद देखिए नाइन नंबर प्रश्न में, turning point a journey through challenge पुस्तक के लेखक कौन है? नाइन का हो जाएगा option B APJ Abdul Kalam. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए टेन में, अनटोल्ड, ठीक है, अनटोल्ड स्टोरी के लेखक कौन है? टेन का हो जाएगा option B B M Kaul. उसके बाद देखिए इलेवन में, गांधी एंड स्टालिन पुस्तक किसकी कृति है? इलेवन का हो जाएगा ऑप्शन ए लुई फिशर की। उसके बाद देख लीजिए ट्वेल्व नंबर प्रश्न में, पॉलिटिक्स इन इंडिया पुस्तक के लेखक के रचयिता कौन है? ट्वेल्व का हो जाएगा option B right answer Rajni Kothari. उसके बाद देख लीजिए थर्टीन नंबर प्रश्न में, ए सोल्जर्स जनरल पुस्तक के लेखक कौन है? थर्टीन का हो जाएगा option D general J J Singh की, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फोर्टीन में, हिंदू वे ऑफ लाइफ नामक पुस्तक किसने लिखी? फोर्टीन का हो जाएगा option D doctor S Radhakrishna, ठीक है, फोर्टीन का हो जाएगा ऑप्शन डी। उसके बाद देखिए फिफ्टीन नंबर प्रश्न में, इंडिया विंस फ्रीडम पुस्तक आत्मकथा है, फिफ्टीन का हो जाएगा ऑप्शन सी मौलाना अबुल कलाम आजाद की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सिक्सटीन में, पुस्तक इग्नाइटेड माइंड्स का लेखक कौन है? सिक्सटीन का हो जाएगा option B APJ Abdul Kalam, ठीक है, सिक्सटीन का ऑप्शन बी हो जाएगा राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सेवनटीन में, गुलामगिरी का लेखक कौन है भैया? सेवनटीन का हो जाएगा ऑप्शन बी ज्योतिबा फूले है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 18 में इंडिया ऑफ माय ड्रीम्स के लेखक कौन है? 18 का हो जाएगा ऑप्शन डी राइट आंसर, यानी एम के गांधी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 19 में एशिया ड्रामा के लेखक कौन है? 19 का हो जाएगा ऑप्शन ए गुन्नार मिर्डल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 20 में अंग्रेजी पुस्तक ब्रोकन विंग किसकी कृति है? 20 का हो जाएगा ऑप्शन सी सरोजिनी नायडू की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 21 में a brief history of time के लेखक कौन है? इसका हो जाएगा 21 का ऑप्शन डी स्टीफन हॉकिंग। उसके बाद देख लीजिए next question 22 good earth पुस्तक के लेखक है कौन भैया? 22 का हो जाएगा option number B Pearl S Buck. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 23 में truth love and little malice पुस्तक के लेखक कौन है? 23 का हो जाएगा ऑप्शन डी खुशवंत सिंह। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 24 में मिडनाइट्स चिल्ड्रन के लेखक है, 24 का हो जाएगा ऑप्शन बी सलमान रुश्दी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि लास्ट प्रश्न है, एज यू लाइक इट किसकी रचना है? 25 का हो जाएगा option B right answer Shakespeare की रचना है एज यू लाइक इट. ठीक है, तो बस यही है आज का 25 सवाल। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Thank you so much, bye bye, take care, all the best.